स्वागत है आपका Jyotish Vastu Aur Upaya के चैनल पे। बात करेंगे आज के राशिफल की। आज 25 सितंबर 2023 है और दिन है सोमवार का। कैसा रहेगा दिन ये मेष राशि और वृषभ राशि वालों के लिए? ये राशिफल चंद्रमा और उनके नक्षत्रों के आधार पे है, इसलिए थोड़ा सा डिटेल में चर्चा होगी। मेष राशि और वृषभ राशि दोनों ही राशियों के लिए आज का दिन अच्छा है। सबसे पहले हम बात करते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए चंद्रमा चल रहे हैं इनके दसवें घर के अंदर, मकर राशि के अंदर, और ये ग्यारह बज के पचपन मिनट तक चल रहेंगे सूर्य के नक्षत्र उत्तराषाढ़ा में। उसके बाद ये चले जाएंगे ग्यारह बज के पचपन मिनट के बाद ये चले जाएंगे चंद्रमा के नक्षत्र में, श्रवण नक्षत्र में। तो इस हिसाब से इनका दिन चलेगा। चैनल पर पहली बार आए तो कमेंट में जय श्री राम, ओम नमः शिवाय अवश्य ही लिखिए। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन अच्छा है। काम करने की ऊर्जा इनमें ज़बरदस्त रहने वाली है। काम का नशा इनके ऊपर छाया हुआ रहेगा और साथ ही साथ जितने भी पेंडिंग कार्य हैं उनको ये समटाते हुए चलेंगे। चंद्रमा ग्यारहवें घर, दसवें घर में जब भी आता है तो ये कैरियर का भाव है, नौकरी का भाव है, अपने आर्थिक रूप से मजबूती देने वाले कार्यों का भाव है। तो जितने भी रोजगार से संबंधित आपके कार्य हैं वो आज आप कर सकते हैं। कैरियर में आपके ऊपर उछाल मिलेगा, कैरियर में उन्नति होगी और आज का दिन इसी टाइप का है कि आप अपने कैरियर के ऊपर फोकस करें, बिल्कुल भी समय बर्बाद न करें इधर उधर, और जितना हो सके काम को टालने की प्रवृत्ति है तो उनको आप न टालें। आज का काम आज ही करेंगे तो बहुत ही बढ़िया दिन रहने वाला है। दिन भर आपके अंदर ऊर्जा रहेगी, उस ऊर्जा का उपयोग आप अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए करें। वर्क प्लेस पे कार्य का भाव, भा, भार भी आपके ऊपर ज़्यादा रहेगा, वर्कलोड ज़्यादा रहेगा। उच्च अधिकारियों से अपने तालमेल अच्छे बना के चलें। साथ ही साथ आज पूरे दिन एक चीज़ का ध्यान रखना है, सूर्य के नक्षत्र में चंद्रमा चल रहे हैं ग्यारह बज के पचपन मिनट तक, तो गवर्नमेंट से रिलेटेड जितने भी कार्य हैं उनको आप बारह बजे से पहले पहले अंजाम दें। सरकारी अधिकारी से मिलना, उच्च अधिकारी से मिलना, अपनी बात कहनी है, अपना कोई इंक्रीमेंट, ट्रांसफ़र, पोस्टिंग जो भी आपका कार्य है उसके लिए आप बारह बजे से पहले पहले मिलें, आपके कार्य संपन्न होंगे। बहुत ही बढ़िया दिन आपका चलने वाला है आज। साथ ही साथ प्राइवेट जॉब है आपका, प्राइवेट जॉब में अपने अधिकारियों से कुछ बात कहनी है तो आप कह सकते हैं। एक चीज़ का आप ध्यान रखना है आपको पूरे दिन कि अगर आप किसी भी तरह से प्राइवेट जॉब में हैं तो उनकी शर्तों को आप ज़रूर पढ़ लें। कोई भी काम कर रहे हैं तो किसी की शर्तों पे अगर आप काम करेंगे तो थोड़ा सा आपको परेशानी होएगी। शर्तों को अच्छी तरह से पढ़ें फिर ही आप अपना कार्य करें। अपने जो ज़रूरी कागजात है, आपके जो दस्तावेज हैं, कोई गुप्त बात है, उसको आप बहुत ही सावधानी के साथ हैंडल करें। किसी से भी अपने दस्तावेज आप शेयर करेंगे तो आपका नुकसान हो सकता है, आर्थिक रूप से ज़बरदस्त नुकसान सामने वाला आपको दे सकता है। तो अपने कागज़ों को संभाल के रखें, घर परिवार में भी संभाल के रखें और परिवार वालों से, कुटुंब कबीले वालों को भी आप शेयर न करें। अपनी गुप्त बात, अपने गुप्त राज किसी से शेयर न करें। आज आपको धोखा इस संबंध में मिल सकता है। वर्क प्लेस पे हैं तो अपनी ज़रूरी फाइलों को, अपने डॉक्यूमेंट्स को, डाटा को संभाल के रखें। किसी को भी आप अगर आप दे रहे हैं तो उसकी गोपनीयता भंग हो सकती है, इस चीज़ का आप ध्यान रखें।
जिसके कारण आपको वर्क प्लेस पर परिणाम सही नहीं मिलेगा। पूरे दिन आपके इसी टाइप से चलेगा कि आपके कार्य संपन्न होते हुए चले जाएंगे। मान सम्मान आपका बढ़ा हुआ रहेगा, चाहे आप कहीं पे भी रहें। व्यापारियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, बहुत ही एक्टिव रहेंगे आप और इस एक्टिवनेस का फ़ायदा आप उठाएं, अपने ऊर्जा का फ़ायदा उठाएं। नई डील करने के लिए बढ़िया दिन है। किसी भी तरह की आप नई डील करते हैं तो आज आपको फ़ायदा मिलेगा उसके अंदर। दिन इस टाइप से बीतेगा कि आप अपने कस्टमर ढूंढने में अपना दिन लगाएं। जितने ज़्यादा आप अपने लिए ग्राहक और अपनी सेल को बढ़ा सकते हैं उस और आप ध्यान दें, और इस और ध्यान देंगे तो आपका व्यापार बड़ी तेज़ी से चलेगा। अगर नया व्यापार स्टार्ट किया है तो आज आपको कस्टमर मिल सकते हैं, बड़ी डील साइन हो सकती है, तो आज आप ज़रूर एफर्ट करें। बहुत ही बढ़िया दिन है कैरियर के ऊपर फोकस करने का। महत्वपूर्ण कार्य करने हैं तो साढ़े सात से नौ बजे के बीच में न करें। साथ ही साथ सुबह आठ बजे के बाद चावल का सेवन न करें, क्योंकि आठ नहीं नौ बजे के बाद चावल का सेवन न करें। आठ पैंतालीस पे एकादशी तिथि लग जाएगी, जो चावल का सेवन करता है एकादशी तिथि के अंदर उसके धन से संबंधित कार्य रुकेंगे। आज कोई महत्वपूर्ण कार्य करना है तो चार बजे से छः का टाइम लाभ का चौगड़िया है। इस समय आप कोई डील वगैरह साइन कर सकते हैं, मिल सकते हैं, ये भी टाइम सही है। दूसरा शुभ समय टेन फिफ्टीन से लेकर इलेवन फिफ्टीन तक है, ये भी शुभ का चौखड़िया है। कोई मंगल कार्य के लिए किसी से मिलना है तो इस समय आप मिल सकते हैं। तो ये इस तरह से आपका दिन चल रहा है। किसी भी प्रकार के नौकरी में है तो आप अनहेल्दी कंपटीशन से बचें, क्योंकि आज आपको इस तरह के लोग भी मिल सकते हैं जो आपको नीचा दिखाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि आज आपकी सफलता सभी को सभी कार्यों में आपको मिल रही है। तो किसी की परवाह नहीं करें, बस बहुत ही चंट चालाक बन के आगे बढ़ें। किसी की शर्तों को मानने से पहले उस पर सोचें, अपने चीज़ों को आप संभाल के रखें, कीमती चीज़ों को भी आज आप संभाल के रखें। जो हाउस वाइफ हैं, हाउस वाइफ को अगर कोई आसपास में मनमुटाव चल रहा है, कुटुंब कबीले में मनमुटाव चल रहा है, तो उसको दूर करने का प्रयास करें। चंद्रमा आपके चल रहे हैं दसवें घर के अंदर, तो कोई भी इन्वेस्टमेंट अगर आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। दिन बढ़िया है आपका, इसे आप हाथ से न जाने दें। अचल से संपत्ति से संबंधित भी कोई कार्य है तो उनको भी आप अंजाम आज दे सकते हैं, सही रहेगा। बस दिन की यही है कि आपका जो भी रुका हुआ पैसा, रुका हुआ काम आज मिलने वाला, रुका हुआ पैसा मिलने वाला, रुका हुआ काम चलने वाला है। तालमेल सभी के साथ वर्क प्लेस पे बना के चलेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छी सुविधा रहेगी हर चीज़ को अंजाम देने में। लव लाइफ की बात करें तो अगर आप अपने जीवन, अपने लाइफ पार्टनर को या अपने लव पार्टनर को प्रपोज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। लाइफ पार्टनर की बात करें, जीवन साथी की बात करें तो वैवाहिक जीवन आपका सही चल रहा है। जीवन साथी काफ़ी सपोर्टिव है। जीवन साथी आज आपका आपका काफ़ी रोमांटिक रह सकता है। अपने जीवन साथी का सम्मान करें, यही आज की पहली शर्त है रिश्तों के अंदर। सभी जो भी रिश्ते हैं आपका सम्मान करना आज बेहद ज़रूरी है, क्योंकि आज आपकी वाणी से अपमान हो सकता है, लोगों को आपकी बात भी चुभ सकती है, विशेष करके नज़दीकी रिश्तों के अंदर। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें, विचार करें फिर आप बोलें।
विद्यार्थियों के लिए सफलतादायक दिन है आज का। और आप अगर जॉब के लिए प्रयासरत हैं तो आज आप प्रयास कीजिए, आपको सफलता मिलेगी। जॉब छूट गई है, चली गई थी, तो आज प्रयास कीजिए, आपको सफलता मिलेगी। बेरोजगार हैं, नौकरी नहीं मिल रही है, तो आज आपके लिए दिन बढ़िया है, इसका आप यूज़ करिए। स्वास्थ्य आपका ठीक रहेगा। पहले से कोई प्रॉब्लम चली आ रही है तो उसमें थोड़ी सी कमी आपको आज देखने को मिलेगी। तो मेष राशि वालों का दिन इस टाइप का चल रहा है कि आपको किसी से भी आज कोई प्रॉब्लम है तो आप अपने परिवारजनों से आप ज़रूर शेयर करें, अपने पिता से, अपने माता से या अपने लाइफ पार्टनर से शेयर करें, आपको प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो ये था मेष राशि वालों का राशिफल। अब क्या उपाय करें मेष राशि वाले कि आपके लिए दिन बेहतर और बेहतर बनता जाए। सूर्य के नक्षत्र में 11:55 तक चंद्रमा है तो भगवान सूर्य की आराधना अवश्य करें। सूर्य की आराधना से दिन का शुरुआत करें, गायत्री मंत्र का जाप करें। और चंद्रमा के नक्षत्र में आधे दिन बाद जाएगा, इसलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना, विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुनना आज आज आपको बहुत श्रेष्ठ परिणाम देगा, क्योंकि आज श्रवण नक्षत्र है, किसी अन्य की बातें नहीं सुननी पड़े, इसलिए विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ सुने और अपने जीवन को कामयाब और सफलतापूर्ण बनाएं। अवश्य करें ये उपाय। उपाय नक्षत्रों के हिसाब से बहुत ही प्रभावशाली होते हैं, इनको आप करेंगे तो काफ़ी आपको राहत मिलेगी। तो ये था मेष राशि वालों का राशिफल। चैनल पे पहली बार आए तो कमेंट करिए, जय श्री राम लिखिए और अच्छा लगे तो आप इसे शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। बने रहिए चैनल पे। धन्यवाद। बात करेंगे वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। चंद्रमा आपके चल रहे हैं नौवें घर के अंदर, जो कि धर्म का भाव है। तो आज आपके धर्म के भाव में, पूजा पाठ के भाव में आपकी जागरूकता नहीं रहेगी। आप धर्म से रिलेटेड, पूजा पाठ से रिलेटेड कार्य में कम रुचि लेंगे, हालांकि करेंगे तो सही, पर आपकी रुचि कम रहेगी। नए लोग आज आपके संपर्क में आ सकते हैं, नए लोगों के कारण आपका संपर्क बढ़ सकता है, एरिया आपका बढ़ सकता है, परंतु सावधान रहिए। जितने भी नए लोग आज आपके संपर्क में आएंगे और आपके सर्किल में आएंगे, उनसे आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। उनको आपसे ज़रूर फ़ायदा होगा, परंतु वो आपके लिए नुकसानदायक ही साबित होंगे, उनसे आपको आर्थिक रूप से हानि हो सकती है। तो जितने भी नए लोग आपके साथ आज जुड़ें, उनके उनके साथ किसी भी प्रकार की व्यापारिक डील आप साइन करने से बचें। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना है तो साढ़े सात से नौ के बीच में आप न करें, ये राहु काल का समय है। और महत्वपूर्ण कार्य, बड़ी डील या व्यापारी है, कोई महत्वपूर्ण कार्य करने जा रहे हैं तो इलेवन फिफ्टीन से लेके ट्वेल्व फिफ्टीन से लेके इलेवन फिफ्टीन के बीच में करिए या चार से छः के बीच में करिए। वैसे अभिजीत मुहूर्त भी है, उस समय भी कर सकते हैं, इलेवन फोर्टी सिक्स से ट्वेल्व थर्टी फाइव तक, ये भी टाइम अच्छा है। इन टाइम्स को नोट करके रखिएगा, इस समय महत्वपूर्ण कार्य करिए, क्योंकि आज आपका दिन फिफ्टी फिफ्टी है। मेहनत और भाग्य दोनों मिलके ही आज आपका दिन बनाएंगे। ऐसा नहीं है कि भाग्य का बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट मिलेगा, इसलिए शुभ जो टाइम बताए गए हैं उन्हीं टाइमों का यूज़ करते हुए कार्य करेंगे तो आपको रुकावटें कम आएगी। क्योंकि नाइन्थ भाव में जब भी चंद्रमा आता है तो कार्य पूरे होते हैं, परंतु रुकावटों और दिक्कतों के साथ।
तो पहले रुकावटें आएंगी, उनका आप आराम से फेस कर लेंगे। आज आप में इतना कॉन्फिडेंस अपने ऊपर रहेगा कि हर रुकावटों को आप फेस करके दूर कर लेंगे और अपने कार्यों की सिद्धि आज आप अवश्य ही करने वाले हैं। मेहनत से ही आज आपको फल मिलेगा और मेहनत से आप जी नहीं चुराएंगे, सभी कार्यों को मेहनत से करेंगे। बस पूरे दिन एक ही बात का ध्यान रखना है, वो ये है कि दूसरों की बातों में नहीं आना है। दूसरों की बातों में आके अपने निर्णय को, अपने डिसीजंस को नहीं बदलना है। जो भी महत्वपूर्ण डिसीजन निर्णय लेने जा रहे हैं उसमें आप अपने पिता की राय अवश्य ही लें। पिता अगर आपके साथ ही व्यापारिक साझेदारी में है तो पिता की राय से कार्य करें, क्योंकि नाइन्थ घर हमारे पिता का भी होता है और यहाँ पे चंद्रमा चल रहा है सूर्य के नक्षत्र में। सूर्य भी पिता के और आत्मा के कारक है। तो 11:55 तक चलेंगे सूर्य के नक्षत्र में। पिता की राय से काम करें। कोई महत्वपूर्ण प्रॉब्लम, कोई महत्वपूर्ण डिसीजन आ गया तो पिता की राय लीजिए। माता पिता के आशीर्वाद से ही आज आपके कार्य बनने वाले हैं। आत्मविश्वास वृषभ राशि वालों का बढ़ा चढ़ा रहेगा। धन से संबंधित रुकावटें दूर होएगी। कोई कार्य धन के कारण रुका हुआ था तो वो आज धन के कारण रुकेगा नहीं, वो पूरा हो जाएगा। आर्थिक स्थिति आपकी संतोषजनक रहेगी, कोई दिक्कत नहीं है। और पुराना कोई उधार है वो भी कोई आपको चुका दे और उसका पैसा आपको प्राप्त हो जाए, इस तरह का योग बन रहा है। यानी कि रुका हुआ धन आपके पास आता हुआ दिख रहा है। पूरे समय एक ही चीज़ का ध्यान रखें रिश्तों के अंदर, चाहे आप लव लाइफ में हो, रिलेशनशिप में हो, पति पत्नी हो या परिवार में हो, अपमान किसी का न करें, क्योंकि अगर आपने आज अपमान किया तो ये जो ग्रह गोचर है ये आपके लिए नकारात्मक परिणाम देंगे। आज सुबह सुबह देखा जाए तो एकादशी तिथि लग रही है 7:45 पे, तो 7:45 के बाद सुबह चावल का सेवन पूरे दिन न करें, क्योंकि आज एकादशी तिथि है। एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होती है, इसलिए जितना हो सके विष्णु भगवान की आराधना करें और ओम नमो भगवते का भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। चावल के सेवन से बचें। आज का दिन इस टाइप का है कि आपको कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करने हैं तो आप सूर्य के नक्षत्र में कीजिए। कोई भी सरकार से संबंधित कार्य है, नौकरी से संबंधित कार्य है तो 11:55 से पहले करें, आपको फ़ायदा होगा। उसके बाद ये चंद्रमा चले जाएंगे श्रवण नक्षत्र में। श्रवण का अर्थ होता है सुनना। सुनना का मतलब लोगों की बातें सुनना। तो लोगों की बातें दोनों ही तरह की हो सकती है, अच्छी भी बेकार भी। तो बेकार बातें आपको सुनने को नहीं मिले, इसलिए आज का उपाय यही है कि जितना हो सके आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आप सुने अगर, और ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप सुने, मतलब सुनना है आपको। सुनने से आपका श्रवण नक्षत्र का जो उपाय है वो हो जाएगा और दूसरों की नकारात्मक बातें आपको सुनने को नहीं मिलेगी। आपको अच्छी खुशखबरियाँ मिले, अच्छे लोगों की प्रशंसा मिले, बड़ाई मिले, इसलिए आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आप करें। हमेशा जब भी श्रवण नक्षत्र आए विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करने से मान सम्मान भी बढ़ता है और हमको अपनी तारीफ सुनने को भी मिलती है।
तो इस चीज़ का आप ध्यान रखें। मकर राशि में चंद्रमा चल रहे हैं तो मकर राशि का जो भी चंद्रमा होता है वो स्थिर कार्य करने के लिए भी अच्छा होता है। इलेक्ट्रिक से संबंधित, कंस्ट्रक्शन से संबंधित, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का काम है तो आज दिन बहुत ही सावधानी के साथ चलने का है। बाकी अब लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ में अगर आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, दिन आपके लिए ठीक है। वैवाहिक जीवन की बात करें तो वैवाहिक जीवन में जैसा कि कहा है कि किसी का अपमान न करें तो जीवन साथी का सम्मान करें और जीवन साथी का सपोर्ट आपको मिल ही रहा है। महत्वपूर्ण कार्यों में कार्यों में महत्वपूर्ण डिसीजंस में जीवन साथी की राय अवश्य ही लें। स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन ठीक है। जो लोग मैनेजमेंट के स्टूडेंट हैं उनके लिए बढ़िया दिन है। बाकी कोई भी स्टूडेंट्स अगर आज कोई कंपटीशन देता है तो अगर ग्यारह बज के पचास मिनट से पहले उसका कोई काम है तो बहुत ही अच्छा उसका सिद्ध होने वाला है। नशीले पदार्थों से आज आपको बच के चलना चाहिए। खान पान पे नियंत्रण रखना बेहद ज़रूरी है आज, वरना आपको नुकसान आज हो सकता है। वर्क प्लेस पे है तो उच्च अधिकारियों से तालमेल बना के चलें, किसी भी तरह से अपमानजनक भाषा में बातें न करें और न ही बहस करें। जितना हो सके वाद विवाद और बहस से दूर रहेंगे तो आपके लिए सही रहेगा। दूसरों की बातों पे अमल न करें, दूसरों की बातों पर ज़्यादा कान न लगाएं और अपने मन से अपने मन की बात और अपने मन और विवेक की बात के हिसाब से काम करेंगे तो दिन सफलतादायक होएगा। तो ये था वृषभ राशि वालों का राशिफल। उपाय यही है कि क्या करें उपाय, दिन आपका बढ़िया बने। विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ कीजिए, भगवान शिव के ऊपर पीले चंदन से बेलपत्र पे राम राम लिख के चढ़ाते हैं तब भी आपके दिन में शुभता बनी रहेगी। गाय को गुड़ और चने की दाल देने से भी दिन शुभ बनेगा। इन उपायों को करके अपने जीवन को सफलतापूर्ण बनाएं। उपाय नक्षत्रों के आधार पर होता है, इसलिए बहुत ही शीघ्र और अतिशीघ्र फल देने वाले होते हैं। अवश्य किया करिए नक्षत्रों के हिसाब से जो भी उपाय बताया जाए, इससे जीवन में शुभता भी आती है। इसी टाइप इसका मतलब ये हुआ कि आप इस टाइप से समझिए कि जैसे हम किसी के घर जाएं तो सबसे पहले हमको गृह स्वामी को जो है उसको नमस्कार करना पड़ता है। बाकी रिश्तेदारों को करो ना करो कुछ फर्क नहीं पड़ता, परंतु जो गृह स्वामी है उसको अवश्य करें। इसी प्रकार से आज का जो नक्षत्र स्वामी है वो सूर्य और चंद्रमा है, तो इन्हें नमस्कार अवश्य करें तो आपका दिन श्रेष्ठ बीतेगा। बने रहिए चैनल पे, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए। बाकी आपके जीवन में आयु आरोग्य ऐश्वर्य बना रहे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र अवश्य ही लिखिए कमेंट में। जय श्री राम।